नमस्कार, मेरा नाम तनवीर आलम है। आप हेडलाइंस Bihar देख रहे हैं। लंबे सस्पेंस के बाद से अब सब कुछ क्लियर हो गया है। पूर्व सांसद सिवान के शहाबुद्दीन जो है अब इस दुनिया में नहीं रहे। उन्होंने दिल्ली के अस्पताल में अपनी आखिरी सांस ली। इसके बाद से आरजेडी परिवार में जो है वो शोक की लहर है। Tejashwi यादव लिखते हैं, पूर्व सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन का कोरोना संक्रमण के कारण असमय निधन की दुखद खबर पीड़ादायक है। ईश्वर उनको जन्नत में जगह दे, परिवार और शुभचिंतकों को संबल प्रदान करे। उनका निधन पार्टी के लिए अपूर्णीय क्षति है। दुख की इस घड़ी में राजद परिवार शोक संतप्त परिजनों के साथ है। इसके बाद Tejashwi यादव की बहन रोहिणी आचार्य ने भी शहाबुद्दीन को लेकर के अपनी बातों को लिखा है और उन्होंने सीधे तौर पर सिस्टम की लापरवाही बताई है। लिखती हैं, सिस्टम की लापरवाही की भेंट चढ़े, जनता के सेवक अब नहीं रहे, अल्लाह इनको जन्नत में आला मुकाम दे। उसके बाद Pappu Yadav ने भी सिवान के शहाबुद्दीन को लेकर के अपनी बातों को रखा है और लिखते हैं, सिवान के शहाबुद्दीन जी को भी आखिर कोरोना ने लील लिया, लेकिन वह कोरोना से अधिक सिस्टम और सियासत के शिकार हुए। मतलब के अनुसार इस्तेमाल किया, फिर अंतहीन जलालत झेलना अकेले छोड़ दिया। मेरी संवेदना शहाबुद्दीन जी के परिजनों एवं चाहने वालों के साथ है। खुदा रहम करे, सबको सब्र दे। तो सीधे तौर पर आप देख सकते हैं किस तरीके से शहाबुद्दीन के जाने के बाद से Tejashwi यादव हो या फिर रोहिणी आचार्य हो, तमाम आरजेडी के जो परिवार है, आरजेडी परिवार जो है वो शोक व्यक्त कर रहा है। रोहिणी आचार्य ने सीधे तौर पर सिस्टम की लापरवाही बताई है, तो वही Pappu Yadav ने भी सिस्टम को बताया है कि सिस्टम की वजह से जो है सांसद, पूर्व सांसद शहाबुद्दीन की जो है वो मौत हो गई। साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि सियासत के भी शिकार हुए शहाबुद्दीन। दरअसल वो जिक्र कर रहे हैं लालू प्रसाद यादव के बारे में कि उनका इस्तेमाल किया गया और उसके बाद से उनको अकेला छोड़ दिया गया, आरजेडी ने उनको अकेला छोड़ दिया है, ये Pappu Yadav का जो है वो कहना है। आपको बता दें कि नीतीश कुमार को लेकर के भी एक बार पूर्व सांसद जो है शहाबुद्दीन ने कहा था कि नीतीश कुमार परिस्थितियों के नेता है और इस बयान के बाद से काफ़ी सुर्खियों में भी आए थे शहाबुद्दीन जब वो जेल से रिहा हुए थे। ठीक उसके बाद उनको फिर से जेल में जो है वो शिफ्ट कर दिया गया। कहा जा रहा था कि इस बयान की वजह से ही नीतीश कुमार की सरकार ने उन पर फिर से कार्रवाई की और उसके बाद से उनका बेल टूट गया और उसके बाद से उनको जेल जाना पड़ा। बहरहाल अब आगे क्या कुछ होता है उन तमाम खबरों से हम आपको जोड़े रहेंगे। आप बने रहे हेडलाइंस Bihar के साथ।